JP CEMENT कंपनी से 142 कर्मचारियों को 2016 में निकाला गया था, जो कर्मचारी पाँच छः सालों से लगातार आंदोलन कर रहे थे। और अब JP CEMENT कंपनी को डालमिया कंपनी ने खरीद लिया है और ये नई कंपनी पुराने कर्मचारियों को नहीं रखना चाहती, जिसे लेकर कर्मचारियों ने कंपनी के गेट पर प्रदर्शन किया और अपनी मांगों को डालमिया कंपनी के प्रबंधन के समक्ष रखा।
भिलाई सेक्टर फोर में स्थित है JP CEMENT फैक्ट्री, जो कई वर्षों से बंद पड़ी हुई है। अब JP CEMENT फैक्ट्री को डालमिया ग्रुप ने खरीद लिया है और अब वह अप्रैल माह से इस सीमेंट फैक्ट्री को पुनः संचालित करने जा रहे हैं। लेकिन पूर्व में JP CEMENT में कार्यरत 2016 में 142 मजदूरों को JP CEMENT कंपनी ने काम से निकाल दिया था, जो कि अभी भी बेरोजगार हैं। और डालमिया सीमेंट कंपनी के गेट पर धरने में बैठकर कर्मचारियों की मांग है, अब जब JP CEMENT को डालमिया कंपनी ने खरीद लिया है और पुनः कंपनी को चालू करने जा रहे हैं, तो पूर्व में कार्यरत मजदूरों को पुनः काम पर रखा जाए, क्योंकि जब से JP CEMENT कंपनी यहाँ स्थापित हुआ था तब से यह मजदूर यहाँ पर कार्यरत थे। छत्तीसगढ़ मजदूर मुक्ति मोर्चा कार्यकर्ता समिति व प्रगतिशील सीमेंट समिति संघ के सदस्यों ने बताया कि नियमतः जब भी कोई कंपनी स्थापित होती है तो क्षेत्रीय मजदूरों को प्राथमिकता दी जाती है, लेकिन वर्तमान में अब डालमिया कंपनी ने इस सीमेंट फैक्ट्री को खरीद लिया है और वह क्षेत्रीय मजदूरों को नजरअंदाज कर रही है।
मजदूरों को काम में पुनः वापस करने की मांग को लेकर के हम लोग यहाँ बैठे हैं और कानून सम्मत भी है। कोई भी अगर उद्योगपति अगर दूसरे उद्योगपति के पास बेचता है तो पहली प्राथमिकता मजदूरों की होती है। तो 142 मजदूरों को पुनः काम में वापस लेने की प्रक्रिया शुरू की जाए। पिछले समय प्रबंधक के साथ त्रिपक्षीय समझौता हुआ था, मजदूरों को कुछ पैसा भी मिला था और वो हम समझते हैं कि पूरे मजदूर JP CEMENT में कार्य करते हैं और उनको पुनः काम में वापस लिया जाए। इस मांग को लेकर के छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा, मजदूर कार्य समिति, प्रगतिशील सीमेंट श्रमिक संघ, जिस समय ये केस लगा था उस समय पीसीएसएस का मैं महामंत्री था और मेरे नाम से को, कोर्ट में भी केस लगा है और सभी जगह हम लोगों ने किया है।
आज हम लोगों का धरना करने का मुख्य जो उद्देश्य है वो ये है कि JP CEMENT से 2016 से 142 मजदूरों को काम से निकाला गया है और वो पाँच सालों से छः सालों से लगातार वो आंदोलन कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल तत्काल में JP CEMENT को डालमिया जो कंपनी है वो टेक ओवर कर रहा है, वो खरीद लिया है और अप्रैल के पहले सप्ताह में या अप्रैल के आसपास जो है वो उत्पादन शुरू करने वाला है। हमारा ये मूलतः मांग है कि जब भी उत्पादन यहाँ शुरू हो तो सबसे पहली प्राथमिकता जो पाँच साल से निकाले हुए जो कर्मचारी बाहर बैठे हैं उनको पहले काम पे लेना चाहिए। यही हमारा मुख्य रूप से मांग है। और छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा मजदूर कार्यकर्ता समिति प्रगतिशील सीमेंट श्रमिक संघ इस मांग को लेकर के यहाँ पर बैठा है। एक सौ बयालीस मजदूर हैं जो निकाले हुए। हालांकि अभी लगभग यहाँ पर साठ सत्तर मजदूर अभी धरना में बैठे हैं। इतने सालों के कारण कई मजदूर अपने अपने कई अपना जीवन जीने के लिए कुछ न कुछ काम करते हैं, परंतु आंदोलन में सभी लोग जुड़े हैं। शाम तक सभी मजदूर यहाँ पर उपस्थित हो जाएंगे।
अपना रोजी रोटी के लिए बैठे हैं हम लोग। इतना इतना साल से काम करके भूखे मर रहे हैं। अरे ओला पसंद नहीं ऐसे ओकर काम निपट गए तो हमन ला निकाल दी, बैठार दी। बैठे न हमन इतना इतना साल से मेहनत मजदूरी करके कतके मुसीबत ला ढाले हन, तब भी हमर रोजी रोटी पे धोखा हो गए। क्या मालूम रखेगा तो रख लेगा, नहीं रखेगा तो उन लोग जाने। हम लोग को तो चाहिए रोजी रोटी चाहिए कैसे भी करके।
फिलहाल देखना होगा कि JP CEMENT खरीदने वाली डालमिया कंपनी क्या पूर्व में कार्यरत कर्मचारियों को वापस काम पर रखती है या नहीं, या एक बार फिर बाहर के निवासियों को प्राथमिकता दिया जाता है। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से प्रवीण मिर्जे की रिपोर्ट।